Hello friends, welcome back to literature with Neha. आपके साथ मैं हूँ NEHA. तो आज का ये वीडियो बहुत खास होने वाला है उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके कॉलेज एग्ज़ाम्स बहुत जल्दी ही शुरू होने वाले हैं। पहले एक ज़रूरी बात, वीडियो की शुरुआत के तीन मिनट में मैंने बहुत सी ज़रूरी बातें बताई हैं, तो वीडियो को स्किप ना करें। और वैसे भी मेरा मानना है, जब मैं कॉलेज में थी तब अगर मुझे ऐसी गाइडेंस मिली होती तो मेरी परसेंट अब से ज़्यादा बेटर होती। एनीवेज, तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Doll's House से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जिनके आंसर्स आपको ऐसे टाइप में देने होंगे। ध्यान रखें, इन क्वेश्चंस के आंसर्स आपको ऐसे टाइप में ही देने हैं, क्योंकि कॉलेज एग्जाम्स में अक्सर किसी भी स्टोरी, प्ले, नॉवल या ड्रामा से ऐसे टाइप क्वेश्चंस ही पूछे जाते हैं। और अगर ऐसे आंसर्स को आप अच्छे पॉइंट्स में लिख पाते हैं तो चार नंबर का शॉर्ट आंसर तो आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे। वेल, मैंने अक्सर देखा है कि स्टूडेंट्स के लिए सौ डेढ़ सौ पेजेस का प्ले या ड्रामा पढ़ना ईजी होता है, लेकिन उन्हें मेन प्रॉब्लम आती है क्वेश्चंस डिटरमाइन करने में कि किस तरह के क्वेश्चंस को एग्ज़ाम में प्रीफर किया जाता है और कौन से क्वेश्चंस पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। और अक्सर स्टूडेंट्स पूरा प्ले पढ़ने के बावजूद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सेलेक्ट नहीं कर पाते हैं। तो इसीलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करने से पहले मैं आपको कुछ ज़रूरी बातें बताना चाहती हूँ। यहाँ जो भी क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे उनके आंसर्स आपको लगभग पाँच से छः पेजेस में देने हैं। तो हर आंसर के पाँच छः पेज मैं यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं कर सकती। अगर ऐसा करूँगी तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, जो आपको ही बोरिंग लगेगी। तो बेसिकली कहने का मतलब ये है, यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चंस का मीनिंग बताऊँगी और किस टाइप के क्वेश्चन का आंसर किस तरह से देना है वो बताऊँगी। और अगर फिर भी आपको लाइन बाय लाइन आंसर्स पढ़ने हैं तो जहाँ से आपने टेक्स्ट पढ़ा है उस टेक्स्ट बुक के एंड में आपको इन सारे क्वेश्चंस के लाइन बाय लाइन आंसर्स मिल जाएंगे। तो ये वीडियो देखने के बाद आप चाहें तो वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। So I think I am clear, now we can start. तो फर्स्ट क्वेश्चन है, a doll's house had the effect of a bombshell when it first appeared, account for this phenomenon. तो पहले हम क्वेश्चन का मतलब समझेंगे। तो बॉम्ब शेल का मतलब होता है जिस तरह से बॉम्ब अचानक से ब्लास्ट होता है, ठीक वैसे ही ये प्ले भी अचानक से बहुत फेमस हुआ। तो क्वेश्चन का मतलब ये है कि Doll's House को जब पब्लिश किया गया तो इसके फर्स्ट अपीयरेंस के साथ ही ये बहुत ज़्यादा फेमस हो गया। तो इस फिनोमिनन के लिए आपको रीजंस देने हैं, अपने रिमार्क्स देने हैं, यानी Doll's House के अचानक फेमस होने के रीजंस आपको यहाँ पर बताने हैं। तो आपके आंसर का फर्स्ट पॉइंट होना चाहिए इंट्रोडक्शन। इसमें आपको बताना है कि इस प्ले को कब कब और कितनी बार पब्लिश किया गया। तो A Doll's House को फर्स्ट टाइम पब्लिश किया गया था दिसंबर 1879 में। फिर एक महीने में ही इसकी सारी कॉपीज़ बिक गई। फिर इसे सेकेंड टाइम पब्लिश किया गया जनवरी 1880 में और फिर से इसकी सारी कॉपीज़ बिक गई। फिर इसे थर्ड टाइम पब्लिश किया गया मार्च 1880 में।
तो इसे टोटल तीन बार पब्लिश किया गया। इसके बाद आपको बताने हैं रीजंस। तो फ़र्स्ट रीज़न है male dominating society in Norway at that time. तो जब हेनरिक इब्सन ने ये प्ले लिखा, उस वक्त नॉर्वे में मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी हुआ करती थी और औरतों की कंडीशन कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं थी। मेल्स के बनाए रूल्स और रेगुलेशंस के हिसाब से औरतें काम करती थी और उनके कोई पर्सनल राइट्स और फ्रीडम्स नहीं हुआ करते थे। जैसा मेल्स चाहते थे वैसा ही वो करती थी। मेनली उस वक्त नॉर्वे में फीमेल्स को एक ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट किया जाता था। ऐसा सुनने में थोड़ा अजीब लगता है क्योंकि अब नॉर्वे वर्ल्ड की सबसे हैप्पी कंट्रीज़ में माना जाता है, लेकिन एक वक्त नॉर्वे में ऐसा भी होता था। तो उस दौरान जब हेनरिक इब्सन ने एक ऐसा प्ले लिख दिया जिसमें क्लियरली हाईलाइट किया गया है कि एक नोरा नाम की मिडिल क्लास फैमिली की औरत है जिसे शादी से पहले उसके फादर ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करते थे और बाद में उसके हस्बैंड उसे एक ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करने लगे। उसकी खुद की इच्छा के अनुसार उसे कुछ भी नहीं करने दिया गया और नोरा केवल वही चीज़ें करती थी जो उसके हस्बैंड को पसंद थी। मेनली इब्सन ने इस प्ले में ये हाईलाइट कर दिया कि औरतों को उनके राइट्स के हिसाब से नहीं जीने दिया जाता था। तो जब ये बात लोगों तक पहुंची तो लोगों को ये बात बहुत अजीब लगी कि कोई इतना क्लियरली ऐसा कैसे लिख सकता है, और उनमें ये प्ले पढ़ने की क्यूरियोसिटी जागी। इसीलिए इस प्ले की ज़्यादा से ज़्यादा कॉपीज़ पब्लिश की गई। सेकंड पॉइंट है ए फेमिनिस्ट प्ले। फेमिनिस्ट का मतलब होता है नारीवादी, मतलब औरतों के अधिकारों की बात करना, मेल और फीमेल इक्वल होते हैं ये क्लेम करना। तो ए Doll's House पढ़ने के बाद हम कह सकते हैं कि ये एक फेमिनिस्ट प्ले है। जब ये प्ले लिखा गया था उस वक्त नॉर्वे में मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी के चलते औरतें कभी मुद्दा होती ही नहीं थी, उन्हें केवल एक ऑब्जेक्ट माना जाता था। तो ऐसे टाइम पर इब्सन ने ये प्ले लिखा जिसमें एक फीमेल लीडिंग कैरेक्टर है और जिसमें क्लियरली हाईलाइट किया गया है कि किस तरह से एक मिडिल क्लास फैमिली की लेडी नोरा के राइट्स की एक्सप्लॉयटेशन होती है। तो एक तरीके से इस प्ले के थ्रू इब्सन ने औरतों का स्टैंड लिया। तो उस वक्त ये बात लोगों के लिए बहुत एबनॉर्मल थी, इसीलिए लोगों ने इस प्ले को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा। थर्ड पॉइंट है the tragic ending of the play. इस प्ले की एंडिंग बहुत सैड है। एंड में दिखाया गया है कि नोरा अपने हिसाब से अपनी लाइफ जीने के लिए अपने हस्बैंड और अपने बच्चों को हमेशा के लिए छोड़कर चली जाती है। तो उस वक्त जब नॉर्वे में लोगों का माइंडसेट ही ऐसा था कि औरतें वही करेंगी जो मेल चाहेंगी, तब इब्सन ने इस प्ले में इतनी बड़ी बात लिख दी जो लोगों के मानने के लिए बहुत मुश्किल थी। तो इसलिए भी ये प्ले बहुत फेमस हुआ। फोर्थ पॉइंट है ए मॉडर्न ट्रेजेडी। तो ट्रेजेडी का मतलब तो आप लोगों को पता ही होगा, कोई भी स्टोरी जिसकी हैप्पी एंडिंग ना हो उसे ट्रेजेडी कहते हैं। अब बात आती है कि ये प्ले एक मॉडर्न ट्रेजेडी कैसे है। तो इब्सन से पहले ट्रेजेडीज़ वर्सेस में लिखी जाती थी, लेकिन इब्सन ने इस ट्रेजेडी को प्रोज में लिखा है, इसलिए ये एक मॉडर्न ट्रेजेडी है। और पहले tragedies king, queen, prince, princess इन सब पर लिखी जाती थी, लेकिन ये ट्रेजेडी एक ऑर्डिनरी वुमन नोरा पर लिखी गई है, इसलिए ये मॉडर्न ट्रेजेडी है।
और एक दौर जब औरतों को मुद्दा बनाकर कुछ भी नहीं लिखा जाता था, उस वक्त इब्सन ने एक ऐसा प्ले लिखा जिसमें एक फीमेल लीड कैरेक्टर है। तो इन सब रीजंस की वजह से ये प्ले एक मॉडर्न ट्रेजेडी है और मॉडर्न ट्रेजेडी होने की वजह से भी ये प्ले बहुत ज़्यादा फेमस हुआ। सेकंड क्वेश्चन है, would you say that A Doll's House is a feminist play? Give reasons for your answer. मतलब क्या आप A Doll's House को एक फेमिनिस्ट प्ले कहोगे? अपने आंसर के लिए रीजंस दीजिए। तो इस क्वेश्चन में अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो एक हिंट तो यहाँ पर सीधी सी मिल रही है। यहाँ पर हमसे इस प्ले के फेमिनिस्ट होने के कारण मांगे जा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि पहले वाले क्वेश्चन का आंसर यस है। मतलब आपको आंसर की शुरुआत में बताना है कि ये प्ले एक फेमिनिस्ट प्ले है, फिर आपको रीजंस देने हैं। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पर। तो फेमिनिस्ट का मतलब मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया है, जहाँ पर यह दावा किया जाए कि मैन और वुमन दोनों इक्वल होते हैं, उसे फेमिनिस्ट कहते हैं। तो ऐसा दावा कहाँ पर किया जाएगा? क्लियर है, जहाँ पर औरतों के साथ कुछ गलत होगा। तो कहने का मतलब ये है, जहाँ जहाँ पर प्ले में आपको ऐसा लगा है कि नोरा के साथ गलत हुआ है और उसके राइट्स के अगेंस्ट ये हुआ है, उन सभी पॉइंट्स को आपको यहाँ पर लिखना है, ये साबित करने के लिए कि ये प्ले एक फेमिनिस्ट प्ले है। जैसे फर्स्ट रीज़न है Nora treated like a pet by Helmer. इसमें आपको बताना है कि नोरा के हस्बैंड हेल्मर उसे एक पैट की तरह ट्रीट करते थे। जैसा हेल्मर को पसंद था वो नोरा को वैसे ही रखना चाहता था। वो उसे उसके टेस्ट के अकॉर्डिंग स्वीट्स तक नहीं खाने देता था। ये सब पॉइंट्स आपको यहाँ पर लिखने हैं। सेकंड पॉइंट है Nora's wifely devotion to Helmer. इसमें आप बताएं कि एज ए वाइफ नोरा ने वो सब कुछ किया जो टॉरवेल्ड को पसंद था। अपने हस्बैंड के हिसाब से जीने के लिए नोरा ने अपनी सारी इच्छाएं मार ली, अपनी चॉइसेस और टेस्ट बदल दिए। हेल्मर के ट्रीटमेंट के लिए उसने लोन लिया और अपने फादर के नकली सिग्नेचर्स किए, लेकिन एंड में हेल्मर ने ये ब्लेम अपने ऊपर लेने के बजाय नोरा को ही ब्लेम किया। तो यहाँ पर नोरा के साथ बहुत गलत हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है Nora a doll wife. Nora को हेल्मर हमेशा एक डॉल की तरह ट्रीट करता था, यानी अपने इंटरेस्ट के हिसाब से वो उसे खुश रखता और अपने इंटरेस्ट के हिसाब से वो उसे डांट देता। प्ले के एंड में नोरा ने खुद ये स्टेटमेंट दिया था कि शादी से पहले उसके फादर उसे एक डॉल चाइल्ड की तरह ट्रीट करते थे और शादी के बाद उसके हस्बैंड उसे एक डॉल वाइफ की तरह ट्रीट करने लगे। तो नोरा के इस स्टेटमेंट को भी आप अपने आंसर में मेंशन करें। नेक्स्ट पॉइंट है नोराज ड्रेस्टिक स्टेप। तो प्ले के एंड में नोरा ने रियलाइज़ किया कि उसकी कोई इंडिविजुअल वैल्यू ही नहीं है, क्योंकि उसने अपने हस्बैंड हेल्मर की जान बचाने के लिए सिग्नेचर कॉपी करने का क्राइम किया, लेकिन हेल्मर ने उसके सेक्रीफाइस को रियलाइज़ ही नहीं किया और अपने ऊपर ब्लेम लेने के बजाय नोरा को डांट दिया। उस वक्त नोरा को रियलाइज़ हुआ कि उसके साथ बहुत गलत हुआ है और फिर उसने हमेशा के लिए अपने हस्बैंड और अपने घर को छोड़ने का डिसाइड किया। तो नोरा का अपने राइट्स को लेकर अवेयर होना ये प्रूव करता है कि ये प्ले एक फेमिनिस्ट प्ले है।
और लास्ट पॉइंट है कंक्लूजन। इसमें आप बताएं कि ये प्ले श्योरली एक फेमिनिस्ट प्ले है, लेकिन हेनरिक इब्सन ने इस बात को कभी नहीं माना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the message of A Doll's House? मतलब A Doll's House प्ले से रीडर्स को क्या मैसेज मिलता है? तो इस प्ले से हमें मैसेज मिलता है कि शादी दोनों तरफ कंट्रीब्यूशन होने पर ही चल पाती है। ऐसा नहीं होता कि हस्बैंड के अकॉर्डिंग ही सब कुछ हो और वाइफ को कंसिडर ही नहीं किया जाए। और इससे हमें मैसेज मिलता है कि both man and woman are equal and we should treat them equally. और इससे हमें ये भी मैसेज मिलता है कि औरतें कोई ऑब्जेक्ट नहीं है और उन्हें ऑब्जेक्ट्स की तरह ट्रीट भी नहीं करना चाहिए। साथ ही ये प्ले हमें मैसेज देता है कि किसी भी हस्बैंड को उसकी वाइफ को डॉल वाइफ की तरह ट्रीट नहीं करना चाहिए और किसी भी फादर को उसकी डॉटर को डॉल चाइल्ड की तरह ट्रीट नहीं करना चाहिए। डॉल वाइफ और डॉल चाइल्ड का मतलब है कि प्यार से तो रखना, लेकिन डॉटर और वाइफ को ये रियलाइज़ ना होने देना कि उनके साथ गलत हो रहा है और धीरे धीरे उनके राइट्स की एक्सप्लॉयटेशन करना, उन्हें उनके इंटरेस्ट और चॉइसेस के हिसाब से कुछ भी ना करने देना और फिर प्यार का हवाला देना। ये पॉइंट्स आपको इस आंसर में ऐड करने हैं। और इस प्ले से रीडर्स को मैसेज मिलता है कि किसी को भी फीमेल्स के राइट्स की एक्सप्लॉयटेशन नहीं करनी चाहिए, बल्कि रेस्पेक्ट करनी चाहिए। औरतों को भी आदमियों की तरह अपने हिसाब से अपनी लाइफ जीने का पूरा अधिकार है। अब एक ज़रूरी बात, इन सारे पॉइंट्स में कहीं-कहीं आपको नोरा का कॉन्टेक्स्ट ऐड करना है। जैसे लास्ट पॉइंट में आप लिख सकते हैं कि जैसा प्ले में नोरा के साथ हुआ वैसा नहीं होना चाहिए था, वो गलत था, ये सब कुछ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, write a character sketch of Nora Helmer, Torvald Helmer, Mrs Linde, Nils Krogstad and doctor Rank. तो यहाँ पर मैं आपको नोरा हेल्मर के कैरेक्टर स्केच के लिए कुछ पॉइंट्स बताऊंगी, लेकिन उससे पहले एक ज़रूरी बात, इस प्ले में टोटल पांच मेन कैरेक्टर्स हैं, तो वैसे तो एग्जाम में पांचों में से किसी का भी कैरेक्टर स्केच पूछा जा सकता है, लेकिन फिर भी आप एटलीस्ट नोरा हेल्मर और टॉरवेल्ड हेल्मर का कैरेक्टर स्केच प्रिपेयर करें, क्योंकि ये दोनों प्ले के लीडिंग कैरेक्टर्स हैं। तो कैरेक्टर स्केच वाले आंसर में सबसे पहले आप लिखेंगे इंट्रोडक्शन। इस पॉइंट में आपको बताना है कि नोरा इस प्ले की लीड कैरेक्टर है, टॉरवेल्ड हेल्मर की वाइफ है, इनके तीन बच्चे हैं, ये एक हाउस वाइफ है, कैसी दिखती है, कैसा नेचर है, ये सब पॉइंट्स। सेकंड पॉइंट है नोरा ए कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर। तो प्ले पढ़ने के बाद हम कह सकते हैं कि नोरा एक कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर है, क्योंकि आधे से ज़्यादा प्ले पढ़ने तक हम नोरा को समझ ही नहीं पाते हैं। स्टार्टिंग में नोरा बच्चों की तरह बिहेव करती है और एंड में अचानक से इतना बोल्ड डिसीजन ले लेती है। शादी के आठ सालों में उसने कभी ये रियलाइज़ ही नहीं किया कि उसकी कोई इंडिविजुअल वैल्यू ही नहीं है। और फिर एंड में अचानक से वो एक साथ सब कुछ रियलाइज़ कर लेती है और हमेशा के लिए अपने हस्बैंड और बच्चों को छोड़कर चली जाती है। तो हमें थोड़ी देर लगती है नोरा के कैरेक्टर को समझने के लिए। ये सब बातें आपको इस पॉइंट में लिखनी है। नेक्स्ट पॉइंट है नोरा ए डिवोटेड वाइफ। तो पूरे प्ले में नोरा ने अपने हस्बैंड के लिए बहुत सारे सेक्रीफाइसेस किए हैं, तो आपको यहाँ पर वो सारे सेक्रीफाइसेस गिनवाने हैं। जैसे नोरा ने अपने हस्बैंड के ट्रीटमेंट के लिए लोन लिया, फिर अलग-अलग काम करके लोन चुकाया, और वो अपने हस्बैंड की चॉइस के ही कपड़े पहनती थी। वो जैसा वो जैसा चाहता था वो वैसा ही करती थी। ये सब पॉइंट्स आपको यहाँ पर लिखने हैं। नेक्स्ट पॉइंट है नोरा ए बोल्ड लेडी। तो आठ सालों तक अपने हस्बैंड के हिसाब से जीने के बाद एक दिन अचानक से नोरा अपने हस्बैंड और बच्चों को हमेशा के लिए छोड़कर चली जाती है अपने हिसाब से अपनी लाइफ जीने के लिए। तो ये कोई आसान बात नहीं, इसलिए नोरा एक बोल्ड लेडी है और प्ले के एंड में उसने बहुत हिम्मत दिखाकर ये बोल्ड डिसीजन लिया। तो इस पॉइंट में आपको ये सब लिखना है। नेक्स्ट पॉइंट है नोरा ए ट्रेजिक हीरोइन। तो इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है कि नोरा इस प्ले की हीरोइन है। एंड में जो नोरा ने किया उसकी जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। इसके अलावा नोरा के कैरेक्टर में जो भी खास बातें आपको लगी वो आपको यहाँ पर लिखनी है। लास्ट पॉइंट है कंक्लूजन। इसमें हमें लिखना होता है कि पूरा प्ले पढ़ने के बाद हम कह सकते हैं कि नोरा प्ले की लीडिंग कैरेक्टर है। नोरा के बिना इस स्टोरी का एंड एक ट्रेजिक एंड नहीं होता और इसीलिए नोरा के कैरेक्टर को समझने में हमें थोड़ा वक्त लगता है। अगर आपको इससे भी अच्छा और बड़ा कैरेक्टर स्केच लिखना है तो मैंने कैरेक्टर स्केच पर एक वीडियो डाला हुआ है जिसमें कैरेक्टर स्केच लिखने का सही तरीका और बहुत सी ट्रिक्स बताई हुई है, तो आप वहाँ से हेल्प लेंगे तो और बेहतर होगा। आप सर्च कर सकते हैं how to write a character sketch by literature with Neha. आपको लग रहा होगा कि मैं अपनी वीडियो का यहाँ पर प्रमोशन कर रही हूँ, लेकिन यकीन मानिए जब आप वो वीडियो देखेंगे तो आपको रियलाइज़ होगा कि आपको कितना प्रॉफिट हुआ है। एनीवेज, नेक्स्ट क्वेश्चन है discuss the title of the play a doll's house. यानी यहाँ पर आपको वो रीजंस बताने हैं जिनकी वजह से Doll's House का टाइटल ये ही रखा गया। तो आंसर में सबसे पहले आपको डॉल का मीनिंग बताना है। तो प्ले के अकॉर्डिंग डॉल का मतलब है एक ऐसी वुमन जिसकी खुद की कोई इच्छा, कोई राइट्स ना हो, जो बस काम करे और कदम कदम पर अपने आप को डिवोट करती रहे। फिर आपको आना है नोरा पर कि प्ले में नोरा का कैरेक्टर भी ठीक ऐसा ही है, वो भी हमेशा अपने बच्चों और अपने हस्बैंड के लिए अपने आप को डिवोट करती रहती है। वो एक ओबीडियंट वाइफ बनकर रहती है, जैसा हेल्मर चाहता है वो वैसा ही करती है। उसके खुद के आइडियाज़, ओपिनियंस और टेस्ट कोई मायने नहीं रखते। फिर बताना है कि जिस तरह से डॉल एक टॉय होता है मन मर्जी के हिसाब से खेलने के लिए, नोरा को भी हेल्मर ऐसे ही ट्रीट करता है, ठीक एक पैट की तरह, एक ऑब्जेक्ट की तरह।
प्ले के एंड में जब नोरा घर छोड़कर जाती है तब वो हेलमर से कहती है कि शादी से पहले मेरे फादर मुझे अपनी डोल चाइल्ड की तरह ट्रीट करते थे और शादी के बाद उन्होंने मुझे तुम्हें सौंप दिया और फिर तुम मुझे अपनी डॉल वाइफ की तरह ट्रीट करने लगे। तो नोरा के इस स्टेटमेंट को भी आप आंसर में मेंशन करें। लास्ट में आपको बताना है कि प्ले पढ़ने पर हमें पता चलता है कि नोरा को हमेशा एक डॉल की तरह ट्रीट किया गया और उसको अपने हिसाब से कभी भी कुछ भी करने की आज़ादी नहीं थी। और इन सब रीजंस की वजह से इस प्ले का टाइटल ए Doll's House रखा गया है और ये टाइटल इस प्ले के लिए बिल्कुल सुटेबल टाइटल है। तो आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिली होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, Doll's House की समरी भी अगर आपको जाननी है तो कमेंट करके बताएँ, मैं जल्द ही उस पर भी वीडियो अपलोड कर दूंगी। वैसे लगता तो नहीं है कि किसी ने वीडियो एंड तक देखा होगा, लेकिन अगर देखा है तो थैंक यू सो मच। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, keep learning.